रामायन में सबसे सुन्दर, भगतों सुन्दर कांड है, श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर, भगतों सुन्दर, भगतों सुन्दर कांड है जामबंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है। उड़ते उड़ते हनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है। श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बनाकर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोकर उनसे युद्ध करने लगती हैं। मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई। जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बतलाई। हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है। लंका भीतर हनुमत आये अखियां फिर चोंधाई है। सिया मा का पता न पाई। सिया मा का पता न पाई तेहरत में हनुमान है। श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर कान है श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक कुटिया दिखती हैं सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना कुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीशन को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोक पाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावण का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावण का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावण के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावण प्रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँच में आग थि लगवाए अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूझ रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर अम तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीला आउता करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कोटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना शिरी राम ने अगनी बान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाय थे पतलाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू तो बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर शीहन मत की लीला ओँठा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रावन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रावन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेतरत्व लक्ष्मन जी कर रहे हैं दोनों योध्धाओं में घंघोर भयन कर योध्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुषेण को लियाए वैद्य जी के बतायनुसार श्री हनुमान जी पवनवेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवत की उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिरद लगाए थे रेम के आशू भक्त और भगवान के आखों आये थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर उन तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भक्तों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी में मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीबावली मनाई देश देशांतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भर आई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे रामायन में प्रभु जाराए झाल झाल